गुड मॉर्निंग प्यारे बच्चों, Dream Academy के ऑफिशियल यूट्यूब चैनल पर आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आज हम लोग class 10th का सेकंड चैप्टर bahupad पॉलिनोमियल जो है वो देखने वाले हैं और जिसमें इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस जो प्रीवियस ईयर के एग्जाम में पूछे गए हैं वही हम लोग डिस्कस कर रहे थे और उसी को हम लोग आज कंटिन्यू भी करने वाले हैं। मेरे बच्चों एक मंथ बचा है आपके लिए एग्जाम के लिए, तो जितना फास्ट हो सके, जितना जल्दी हो सके हम लोग इस चैप्टर को ख़त्म करेंगे, इस सिलेबस को ख़त्म करेंगे, है ना। मैथ्स का सारे क्वेश्चन प्रीवियस ईयर के देखेंगे और मोस्ट इंपॉर्टेंट जो प्रीवियस ईयर में पूछे गए और इस बार भी पूछने की ज़्यादा से ज़्यादा संभावना है, ठीक है। तो आपको यहाँ पर क्या करना है, इसके शून्य ज्ञात करना है, जीरोज आपको निकालने हैं, ठीक है। तो ये आपको यहाँ पर पता होना चाहिए कि कैसे हम फाइंड कर सकते हैं। इसमें से एक्स स्क्वायर का कोफिशिएंट क्या होगा, एक्स का कोफिशिएंट क्या होगा, या पूरे के पूरे जो इक्वेशन है हमारी इनके जीरोज क्या होंगे, शून्य क्या होंगे, ये सब चीज़ें हमें ज्ञात करनी है। देखिए यहाँ पर हिंदी मीडियम का स्टूडेंट हो, इंग्लिश मीडियम का स्टूडेंट हो, दोनों के लिए है। बस थोड़ा सा लिखना आपके लिए डिफरेंट हो सकता है, लेकिन हमें यहाँ पर क्वेश्चन को समझना सेम है। और मेरे बच्चों लास्ट टाइम पर आपको सिर्फ इतना पता होना चाहिए कि क्वेश्चन बनेगा कैसे, है ना, आपको क्वेश्चन बनाते आना चाहिए। देखिए क्या लिखा है कि x square minus two x minus eight के हमें शून्य ज्ञात करने हैं और इसको फाइंड भी करना है, सिद्ध भी करके हमें दिखाना है, प्रूफ करके हमें दिखाना है और इनके शून्य यानी कि जीरोज हमें निकाल के दिखाने हैं, ठीक है। तो x square minus two x minus eight, तो देखिए सबसे पहले तो आपको मैंने सॉल्यूशन बता ही दिया था, हल लिखिए हिंदी मीडियम वाले, इंग्लिश मीडियम वाले सॉल्यूशन लिखिए, आपको जो सुटेबल लगे आप वो लिख सकते हैं। और यहाँ पर देखिए क्या होगा कि सबसे पहले तो मेरे बच्चों आपको निकालने आना चाहिए। और सबसे पहले मैंने आपको एक चीज़ बात, एक बात को यहाँ पर समझ लीजिए कि इसमें आपको जीरोज निकालने हैं तो क्या करना है, शून्य निकालने हैं तो क्या करना है, इस माइनस एट को और यहाँ पर जो संख्या है इसको ध्यान में रखना है। सबसे पहले तो सामने वाली जो संख्या है यहाँ पर कोई संख्या आपको नहीं दिखनी चाहिए, ये इसका और इसका मल्टीप्लिकेशन करना पड़ेगा। जब ये क्वेश्चन आएगा मैं आगे बता दूंगा, लेकिन यहाँ पर अभी सिर्फ आप इतना याद रखिए यहाँ लास्ट की संख्या क्या है, एट है। लास्ट की संख्या क्या है मेरे बच्चों, एट है। और यहाँ पर आपको क्या दिख रहा है, माइनस का टू दिख रहा है, यानी कि टू दिख रहा है। सीधी सी बात ये है, आप समझ के चलिएगा क्या करना है। यहाँ पे यहाँ माइनस का एट है और यहाँ माइनस का क्या है, टू है। हमें दो संख्या ऐसी सोचनी है, दो संख्या हमें ऐसी सोचनी है जिनका प्रोडक्ट करेंगे, गुना करेंगे, मल्टीप्लिकेशन जो भी आप समझना चाहो वो अगर करेंगे तो कितना आना चाहिए, एट आना चाहिए। और जोड़ेंगे, घटाएंगे, ऐड करेंगे, माइनस करेंगे, कुछ भी करेंगे तो क्या आना चाहिए, टू आना चाहिए मेरे बच्चों। क्या आना चाहिए, टू आना चाहिए। ऐसी एक संख्या, दो संख्या हमें सोचनी पड़ेगी, ऐसी दो संख्या यानी कि इसको ब्रेक करना है, इन दोनों को तोड़ना है हमें, इन दोनों को क्या करना है, ब्रेक करना है। क्या मैं बोलूं कि चार और दो का मैं गुना करूं तो क्या आठ आ जाएगा, क्या फोर और टू का इंटू करूं तो क्या एट आ जाएगा। जी हाँ मेरे बच्चों, फोर और एट का इंटू करेंगे तो टू आ जाएगा। और क्या फोर में से अगर मैं टू को माइनस करूं तो क्या टू आ जाएगा। ये कम याद रखना है।
ये जो लास्ट है इस संख्या को कहाँ से लाएंगे हम, मल्टीप्लाई करके लाएंगे। और ये जो सेंटर वाली संख्या इसको कैसे करके लाएंगे, या तो गुना करेंगे या सॉरी माइनस करेंगे या फिर ऐड करेंगे। तो इन दोनों कुछ भी कर सकते हो, या तो आप माइनस करो या ऐड करो, लेकिन हमारी संख्या आनी चाहिए। और इसको कैसे लाएंगे, इनटू करके लाएंगे, मल्टीप्लाई करके लाएंगे। अब हमने एक दो संख्या हमने सोच ली, फोर और टू, फोर का इंटू टू से करेंगे तो एट आ जाएगा, फोर में से टू घटाएंगे तो टू आ जाएगा, और हमारे पास यहाँ दो संख्याएं हमें प्राप्त हो गई। अब क्या करना है मेरे बच्चों, यहाँ जो पहले मैंने आपको बता दिया है कि पहले जैसा क्वेश्चन है वैसे ही आपको लिख देना है, जो भी क्वेश्चन होगा जैसा होगा वैसे का वैसे आपको यहाँ पर लिख देना है। अब इसके बाद क्या करेंगे, इसको ब्रेक करना है। कैसे करेंगे, देखिए एक्स स्क्वायर जहां है वहीं पर रहने दीजिए, माइनस का साइन है माइनस का रहने दीजिए। इस टू जो है ना मेरे बच्चों, ये जो टू है हमें इस टू को ही तोड़ना है, इस टू को ही ब्रेक करना है। टू को हमने ब्रेक किया, किस में किया, फोर और किस में कर दिया, माइनस टू, यानी कि फोर में से टू अगर माइनस करेंगे तो क्या आएगा, टू का टू ही आ जाएगा। बस इस टू को हमने क्या कर लिया, इसे ब्रेक कर लिया। एक्स का हम क्या करेंगे, एक्स ही लिखेंगे और माइनस एट जो है वो माइनस एट। कुछ भी चेंज नहीं आया, सिर्फ सेंटर में जो टू था उसको ब्रेक किया। कैसे किया मैंने बता दिया ब्रेक करने का तरीका कि लास्ट की संख्या को उठाना है और बीच वाली सेंटर वाली संख्या को उठाना है और इन दोनों इन दोनों संख्याओं में एक संख्या को सोचना है जो इन दोनों के लिए सुटेबल होगी। जैसे हमने देख लिया कि फोर और टू का इंटू करेंगे तो एट आ जाएगा, फोर में से टू माइनस करेंगे तो माइनस का सॉरी टू आ जाएगा। आप माइनस का भी मत समझिए क्योंकि माइनस का साइन तो यहाँ पर लगा हुआ है, ठीक है। अब क्या करेंगे मेरे बच्चों, इस जो ब्रैकेट है ना इसको ओपन करने की कोशिश करेंगे। तो एक्स स्क्वायर है, माइनस का साइन, देखो ब्रैकेट कैसे ओपन होता है ये तो आपको पता होगा। क्या करना है कि ये माइनस के साइन का अंदर गुणा करना है और एक्स का भी क्या करना है अंदर। देखो हम स्टेप को ज़्यादा नहीं बढ़ाएंगे, वहीं का वहीं करने की कोशिश करेंगे। तो जैसे ही हम माइनस साइन का इसमें इंटू करेंगे तो माइनस का क्या आ जाएगा, फोर आ जाएगा, और एक्स का इसमें इंटू करेंगे तो क्या आ जाएगा, फोर एक्स आ जाएगा। इस माइनस का माइनस के साइन से इंटू होता है तो क्या होता है, प्लस का साइन हो जाता है। जब भी साइन का कभी भी क्या होता है, किसी भी साइन का चिन्ह का अपने आप से चिन्ह से ही गुना होता है, संख्याओं का संख्या से गुना होता है। तो हमने क्या किया कि इस माइनस साइन का माइनस साइन से गुना किया तो क्या हो जाएगा, प्लस हो जाएगा, और ये टू जो है यहाँ तो वन है तो टू का वन से क्या हो जाएगा, टू हो जाएगा, और एक्स का इंटू करेंगे तो एक्स हो जाएगा। समझने की कोशिश करना, क्या करना है कि इस माइनस का पहले इस वाले से करना है, तो माइनस का फोर से किया तो माइनस फोर हो गया, एक्स का इससे किया तो एक्स हो गया, माइनस का माइनस से किया तो क्या हो गया, प्लस हो गया, टू का टू हो गया और एक्स का एक्स हो गया, माइनस का एट जैसा था वैसे का वैसे हमने लिख दिया। कुछ भी चेंज हुआ क्या, नहीं हुआ। सिर्फ ये टू एक्स है, इसको दो तरीके से लिखा है। कैसे कि अगर हम माइनस फोर एक्स में से टू एक्स को घटाएंगे मेरे बच्चों तो बचेगा क्या, माइनस का टू एक्स ही बचेगा। माइनस का फोर एक्स में से टू एक्स को घटाएंगे, माइनस करेंगे तो क्या बचेगा, माइनस का टू एक्स बचेगा, वही का वही लिखा हुआ। अब क्या करना है, इन दोनों संख्याओं को लेना है और इन दोनों संख्याओं को लेना है। संख्याओं का मतलब है इन दो पार्ट को लेना है, ये दो पद है अलग अलग है, इन दो पद को लेना है, इन दो पद को लेना है। संख्या नहीं कह सकते हम इसको, पद कह सकते हैं।
अब क्या करेंगे, इसमें से देखिए इन दोनों में से कॉमन क्या दिख रहा है मेरे बच्चों, इसके पास भी x है, कितने हैं, टू है, और इसके पास कितना x है, एक x है। तो अब जो कॉमन दिख रहा है उसको निकाल लो, एक x हमारे पास कॉमन निकल गया, तो यहाँ पर बचा क्या, एक x बचेगा, इसके पास से तो एक x था निकल गया, तो क्या बचेगा, फोर बचेगा। और कुछ बचेगा क्या, और कुछ मिलेगा आपको यहाँ पे नहीं। देखो दो एक्स थे तो इसके पास एक एक्स बच गया, इसके पास एक ही था तो इसके पास बचा क्या, नहीं, इसने तो बाहर दे दिया, तो इसके पास कोई भी एक्स अभी बचा हुआ नहीं है। अब यहाँ पर भी आपको ऐसे ही कॉमन निकालना है मेरे बच्चों, लेकिन आपको कॉमन निकालने में यहाँ कंफ्यूजन होगा, तो ऐसे नहीं करना है। ये जो आपने कॉमन निकालना है वही का वही यहाँ पे आपको लिख देना है, एक्स माइनस फोर आपको यहीं का यही लिख दिया, लिख दिया आपने x minus four. अब देखिए मेरे बच्चों क्या है कि यहाँ पर क्या लिखा है, टू एक्स लिखा है, और यहाँ पर क्या लिखा है, एट। लेकिन देखो यहाँ एट की जगह हमने क्या लिख दिया, फोर, यहाँ एक्स की जगह एक्स। तो क्या हम आठ बनाने के लिए चार को आठ बनाना है तो क्या करना पड़ेगा, दो का क्या करना पड़ेगा, गुना करना पड़ेगा, करना पड़ेगा नहीं करना पड़ेगा। अगर इस टू का अंदर भी इंटू होगा तो टू एक्स हो जाएगा, इस टू का अंदर इंटू होगा तो क्या हो जाएगा, एट हो जाएगा। इसका मतलब ये जो ऊपर वाली संख्या यही के यही यहाँ पर आ जाएगी। तो हमने क्या किया, किसका इंटू कर दिया, प्लस टू का इंटू कर दिया। क्या कर दिया, कहने का मतलब मेरे बच्चों यहाँ पर ये है कि यहाँ से हमने दो को कॉमन ले लिया तो यहाँ पर बचेगा x, और यहाँ से दो को कॉमन लिया तो यहाँ पर बचेगा चार। लेकिन आपको समझ नहीं आए कि हम कॉमन किसको लें, तो कुछ भी नहीं करना, ये संख्या जो है उसी को उठा के पहले यहाँ रख दो। अब देखो ऊपर वाले से कंपेयर करो, हमें यहाँ आठ चाहिए था लेकिन लिखा क्या है चार, और हमने सोचा कि चार में अगर हम दो का गुना कर लेते हैं तो हमारे पास आठ आ जाएगा। हमें यहाँ एक्स चाहिए था और यहाँ पर लिखा क्या है एक्स है, तो क्या एक्स में टू का इंटू कर लेंगे तो टू एक्स आ जाएगा। जी हाँ मेरे बच्चों, तो बस हमने यहाँ पर क्या कर दिया, बाहर कर दिया ब्रैकेट के बाहर two x minus four. Okay चलिए अब देखिए यहाँ पर ये एक पद हो गया, अब ये दूसरा एक पद हो गया, ये एक पार्ट है दूसरा पार्ट है। अब हम क्या करेंगे, इसमें से कॉमन देखो एक जैसा कौन दिख रहा है, ये एक जैसा दिख रहा है, एक ये है और ये ये है, दोनों को निकाल लो बाहर, बाहर निकाल लिया मतलब x minus four दोनों में से ये एक बार लिख दिया। तो मेरे बच्चों ये अगर हमने बाहर निकाला है x minus four तो यहाँ पर बचेगा कितना x, और यहाँ से x minus four अगर बाहर निकाला है तो यहाँ पर बचेगा कितना प्लस टू। इतना समझ में आया कि यहाँ पर आपके पास x minus four बाहर निकलेगा तो यहाँ x बचेगा, यहाँ से x minus two अगर बाहर x minus four बाहर निकलेगा तो यहाँ x प्लस टू हमारे पास बच जाएगा। इतना समझ में आ गया। अब यहाँ पर क्या करना है कि देखिए यहाँ शून्यक हमारे पास निकालने हैं x minus four और x प्लस टू। तो आप यहाँ पर आपको समझ आना चाहिए कि जो जीरोज हैं किसके, इसके x square minus two x minus eight के, ये कैसे पता होंगे, कैसे हम सॉल्व करेंगे। देखिए यहाँ पर हम थ्योरी को लिख सकते हैं, लेकिन अगर आपके पास देखो हमारे पास टाइम कम है मेरे बच्चों, और लास्ट टाइम पर हमें रिवीजन करना है, तो हमें बस क्वेश्चन को समझते चलना है कि क्वेश्चन को हम कैसे समझेंगे। तो जीरोज क्या होंगे किसके, इसके x square minus two x minus eight, इसके जीरोज हमारे पास क्या हो गए। देखो हम सीधी सी बात अगर हम समझने की कोशिश करें इसको, तो हम पहले इसको ऐसे लिखते हैं, the value of x square minus two x minus eight equal zero कब होगी, ये जीरो कब होगी, जब x minus four equal zero, तो x equal कितना आ जाएगा, माइनस का फोर, राइट, नहीं प्लस का फोर होगा क्योंकि ये माइनस इधर जाएगा तो क्या हो जाएगा, प्लस का फोर हो जाएगा, ठीक है। और x equal x plus two equal zero, तो x equal कितना, माइनस का टू। जब मेरे बच्चों x की x इक्वल फोर यानी कि x की जगह आप अगर चार रख दोगे इसमें, इस किसमें, इस वाले समीकरण में, इस इक्वेशन में रख दोगे तो क्या हो जाएगा, ये हमेशा कैसी हो जाएगी, जीरो के बराबर हो जाएगी। या x इक्वल माइनस टू रख दोगे तो ये हमारा जीरो के बराबर हो जाएगा, ठीक है। इतना समझ में आया। तो आपको क्या करना है, दे देयरफॉर the zeros of किसके जीरो, एक्स स्क्वायर माइनस के टू एक्स माइनस का एट, कौन कौन से होंगे जीरो, एक होगा x इक्वल फोर के और एक ही होगा x इक्वल माइनस का टू। यही तो हमें निकालना था। क्वेश्चन में आप देख लीजिए, सबसे पहले तो यही आपके लिए कहा गया है, क्या कहा गया है आपके लिए कि find the zero of the following quadratic polynomials and verify the relationship between the zero and the coefficient. यही तो हमें क्या करना है, फाइंड करना है, ठीक है। अब हमारे पास दो चीज हैं, इसके साथ साथ आपको रिलेशनशिप भी बतवाना है, जीरो और कोफिशिएंट के बीच रिलेशनशिप आपको दिखाना है। तो क्या करेंगे, देखो सम ऑफ जीरो करेंगे, प्रोडक्ट ऑफ जीरो करेंगे, यानी कि शून्यकों का गुणनफल हमें करना है और शून्यकों का योगफल हमें करना है। और शून्यकों का योगफल क्या होता है, शून्यकों का गुणनफल क्या होता है, ये हमें पता होना चाहिए, ठीक है। अब यहाँ तक तो हम लोग कर चुके हैं, इसके बाद का हमें देखना है इसके बाद हमें क्या करना है, ठीक है। चलिए यहाँ तक तो इतना तो समझ आ गया, यहाँ तक हमारा आधा सॉल्व हो चुका है। अब इसके बाद का देखते हैं, सम ऑफ जीरो की बात करें, ठीक है। सम ऑफ जीरो इसका मतलब है अल्फा और प्लस हम क्या करते हैं beta, alpha plus beta equal क्या होता है मेरे बच्चों, माइनस के बी अपॉन ए के होता है, ठीक है। इस चीज को समझने की कोशिश करना, alpha sum of zero equal alpha plus beta equal minus के बी अपॉन ए। देखो सम ऑफ जीरो, दो जीरो हमारे पास निकले हैं, दो शून्यक हमारे पास आप समझ के चलिएगा, हिंदी मीडियम वाले शून्यक हमारे पास निकले हैं। क्या शून्यक है? एक चार है और एक माइनस का दो है, यानी कि फोर है और माइनस का टू है। तो इन दोनों जीरो को अगर हम जोड़ते हैं, इसे एक को अल्फा कहेंगे और एक को क्या कहेंगे हम बीटा। तो ये किसके बराबर होगा? माइनस के बी अपॉन ए के। देखो अगर आपको इक्वेशन पता होगी तो इक्वेशन क्या होती है, A x square plus B x plus C, यही तो हमारी मेन इक्वेशन होती है, A x square plus B x plus C. इसको अगर हम इससे कंपेयर करें ना मेरे बच्चों, तो ए यहाँ पर वन है, बी यहाँ पर माइनस टू है और सी यहाँ पर माइनस एट है। समझने की कोशिश कीजिए कि ये हमारी मेन इक्वेशन होती है। अगर हम इसको कंपेयर करते हैं तो ए इक्वल, देखो ये बेसिक क्लासेस में हमें सीखने को मिलती है, यहाँ पर हमें फास्ट रिवीजन करना है, फिर भी मैं थोड़ा सा समझ ले बता देता हूँ आपको कि ए यहाँ पर क्या है, वन है, इसके सामने कुछ नहीं है, इसका मतलब वन लिखा होगा। बी यहाँ पर क्या है, माइनस टू है, सी यहाँ पर क्या है, माइनस का एट है। इस चीज़ को समझ के चलिएगा। अब यहाँ पर देखिए मेरे बच्चों, sum of zero alpha plus beta. अब अल्फा क्या है, अल्फा को हम फोर मान लेते हैं, बीटा को हम माइनस टू मान लेते हैं। भाई यही तो होगा, क्योंकि पहले हमारे पास ये निकल कर आया है और दूसरी बार में ये आया है। तो अल्फा हमारे पास, अल्फा क्या है, फोर है और प्लस है, ऐड करना है तो प्लस करना है, और किसको प्लस करना है, माइनस के टू को। अब यहाँ पर समझ के चलिएगा, माइनस का बी अगर आपसे बोला है तो ये माइनस साइन तो माइनस का रहेगा मेरे बच्चों, लेकिन यहाँ पर आप देखिए बी की जगह क्या है, टू है, और टू नहीं है, माइनस का टू है। आप समझ के चलिएगा, ये माइनस का साइन तो फॉर्मूले का है और ये माइनस टू क्यों लिखा, क्योंकि b का मान क्या है, माइनस टू है, और अपॉन में a लिखना है और a का मान हमारे पास क्या है मेरे बच्चों, वन है। a का मान क्या है हमारे पास, a की वैल्यू क्या है हमारे पास, वन है। अब देखिए ये क्या होगा, फोर प्लस और माइनस क्या होता है, माइनस का टू इक्वल, ये माइनस और माइनस प्लस हो जाएगा यानी कि टू, तो यहाँ पर भी टू होगा और यहाँ पर भी टू होगा। क्या ये दोनों बराबर हैं? अगर ये दोनों बराबर हो गए, इसका मतलब हमने जो सॉल्व किया है, हमने जो जीरोस फाइंड किए हैं, जो शून्य हमने निकाले हैं, वो हमारे शून्य कैसे हैं, सही है। अभी हमने क्या निकाला है, सम ऑफ जीरो। अभी हमें क्या निकालना है, product of zero, product of zero यानी कि मल्टीप्लिकेशन, यानी कि गुणनफल ऑफ जीरो, है ना। और गुणनफल ऑफ जीरोस हमें निकालना है, और ये क्या होगा, अल्फा इंटू बीटा, और ये किसके बराबर होता है, सी अपॉन ए के बराबर होता है। ये फॉर्मूले आपको याद रखना है मेरे बच्चों। अल्फा इंटू बीटा किसके बराबर होता है, सी अपॉन ए के बराबर होता है। अब प्रोडक्ट की बात करें तो फोर और इसका इंटू हमें किससे करना है, माइनस का टू से। अब समझ तो आ गया होगा कि अल्फा कितना है हमारे पास, फोर है, और बीटा कितना है हमारे पास, माइनस का टू है। दोनों का प्रोडक्ट करना है, प्रोडक्ट का मतलब होता है मल्टीप्लिकेशन करना है, गुणनफल करना है, और ये किसके बराबर है, सी। सी की सी कितना है, अब क्वेश्चन में चले जाइए, सी कितना दिया हुआ है मेरे बच्चों, सी माइनस का एट दिया हुआ है, और ए की वैल्यू क्या है, वन है। अगर आपको बार बार समझ नहीं आ रहा है तो आप यहाँ से देखो, इससे कंपेयर अगर हम करते हैं तो यहाँ आपको निकल कर आ जाएगा A equal one, B equal minus का टू और सी इक्वल माइनस का एट।
सी इक्वल कितना, माइनस का एट। ये आपको अलग से निकाल कर रख लेने हैं ताकि आपको आ, कोई प्रॉब्लम ना हो क्वेश्चन सॉल्व करते समय। अब देखिए फोर का माइनस टू से अगर देखो माइनस टू से प्लस है और माइनस है, प्लस का माइनस टू से गुना करेंगे तो कितना आ जाएगा, माइनस का एट हो जाएगा, और यहाँ पर भी कितना हो जाएगा मेरे बच्चों, माइनस का एट हो जाएगा। क्या ये दोनों भी बराबर हैं? जी हाँ, दोनों बराबर हैं। इसका मतलब आपने जो सॉल्व किया था, जो भी आपने जीरो फाइंड किए थे, जो भी आपने शून्य के यहाँ पर निकाले थे, वो दोनों कैसे हैं, सही हैं, क्योंकि हमने क्वेश्चन से कंपेयर कर लिया, क्वेश्चन में भी ये क्या है, सही है। ठीक है, तो ये चीज़ें आपको थोड़ी सी समझनी है। देखो इसे कोफिशिएंट ऑफ एक्स कह सकते हैं, coefficient of x square, coefficient of x कह सकते हैं, लेकिन हमें इसको इतना कहने की ज़रूरत नहीं है। ठीक है, कांस्टेंट टर्म हम इसे कहें, देखो ये कोफिशिएंट ऑफ एक्स है, कोफिशिएंट ऑफ एक्स स्क्वायर है, कांस्टेंट टर्म है, तो इतना नहीं, हम फॉर्मूले से चलेंगे alpha plus beta equal minus के बी अपॉन ए, और यहाँ पर सिर्फ अल्फा और बीटा को जोड़ेंगे, माइनस का बी हमने यहाँ से सॉल्व कर लिया, और ऐसे हमें क्वेश्चन को क्या कर देना है, सॉल्व करना है। देखो जीरो आपको निकालने के लिए, जीरो फाइंड करने के लिए आपके पास ये है, ये आपके लिए फाइनल आंसर जीरो हमारे यहाँ पर हो गया मेरे बच्चों। ठीक है, ये जीरो मोस्ट इंपॉर्टेंट है क्योंकि क्वेश्चन आपका आंसर आपका यहाँ से आएगा कि यहाँ पर हमें जीरो फाइंड करना है, जीरो ये सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो ये एक x इक्वल फोर और x इक्वल माइनस के टू, ये हमारे लिए इंपॉर्टेंट है, मोस्ट इंपॉर्टेंट आंसर हमारा ये होगा। इसके बाद ये हमारी जांच हम कह सकते हैं, एक तरीके से हमने चेक कर लिया कि क्या हमने जो सॉल्व किया वो सही था या गलत था। ठीक है, तो इसको आप नोट कर लीजिए, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट ये क्वेश्चन बन जाता है। अब हम एक बार इस क्वेश्चन को और समझते हैं। देखिए एक क्लास में एक ही क्वेश्चन हमने कर किया है आज, लेकिन इसको एक बार और अच्छे से समझते हैं ताकि इस, इस चैप्टर से जो भी क्वेश्चन आएगा उसे हम फाइंड कर लेंगे। ठीक है, सबसे पहले क्या करना है मेरे बच्चों, देखिए जीरो फाइंड करने हैं और इसके बाद चेक करना है आपको कि यह सही है या गलत है, जो भी आप करना चाहो। हिंदी मीडियम वालों के लिए शून्य को, को देखना है, शून्य फाइंड करना है, शून्य निकालना है और उसके बाद में जांच करना है। ठीक है, तो चलिए x square minus four two x और माइनस का एट हमें दिया हुआ है। पहले समीकरण को समझिए, पहले तो समीकरण को, इक्वेशन को आपको समझना है। क्या करना है कि एक्स स्क्वायर जो पावर ज़्यादा है वो पहले आना चाहिए, फिर उससे कम और फिर उससे कम। यहाँ पावर कितनी है, टू है, यहाँ पावर एक है और यहाँ पर कोई भी पावर वाली संख्या नहीं है। तो यहाँ तक हो गया। ये सीरियल नंबर हमारा होना चाहिए टू वन जीरो, यहाँ जीरो है, खत्म हो गया। इसी को जैसे का वैसे रख दिया। अब हमने क्या किया था कि यहाँ से लास्ट वाली संख्या को सोचा था, इन दोनों संख्याओं को उठाया था हमने, एक लास्ट की संख्या एट को उठा लिया और बीच की संख्या टू को उठा लिया। फिर हमने इन दोनों को दे सोचकर, इन दोनों को ध्यान में रखते हुए एक दो संख्या सोची कि क्या हम दो संख्या ऐसी निकाल सकते हैं जिनका इंटू करेंगे, मल्टीप्लाई करेंगे तो एट आना चाहिए और जोड़ेंगे घटाएंगे तो टू आना चाहिए। जी हाँ मेरे बच्चों, हमने सोच लिया, क्या सोचा था, चार और दो, चार और दो को इंटू किया तो एट आ गया था और चार में से दो को माइनस किया तो हमारे पास टू आ गया था, दो आ गया था। जब हमने क्या किया कि सिर्फ इस बीच वाली संख्या से छेड़छाड़ करनी है, इसी को तोड़ना है, इस कुछ नहीं करना है। ये तो सिर्फ हमारे पास संख्या लाने के लिए इसको रेफरेंस लेना था, इसको सोचना था, इसको साथ में रखना था, लेकिन इसका कोई काम नहीं है।
ये जैसा है वैसे ही साथ में चलते रहेगा। अब एक्स स्क्वायर जैसा था वैसे रख दिया, ये भी रख दिया। हमने क्या किया है, इस दो के साथ छेड़छाड़ कर दी। हमने दो को दो तरी, एक तरीके से लिखने के त-, का तरीका हमने इसको बदल दिया, लिखा हमने इसको भी टू ही है, लेकिन इसको लिखने का तरीका हमने बदल दिया। कैसे बदल दिया, चार में से दो को घटा दिया, माइनस कर दिया, बस इसको लिखने का तरीका बता, माइनस एट जैसा था वैसे का वैसा हमने लिख दिया। अब क्या किया हमने कि यहाँ से माइनस का ये इधर से माइनस आएगा और इधर से एक्स आएगा, दोनों आगे टकराएंगे किसके पास में, चार के पास में आएंगे। मेरे बच्चों जब ब्रैकेट ओपन होता है तो आपको पता है कि बाहर वाली संख्या अंदर वाली संख्या से क्या होती है, गुणा होती है, मल्टीप्लाई कर, मल्टीप्लाई हम करते हैं। तो हम इसको ऐसे समझने की कोशिश करते हैं कि दोनों साइड से दोनों की दोनों संख्याएं आके टकराएगी। अब ये माइनस है, ये इसके प्लस से टकराएगा तो क्या हो जाएगा, माइनस हो जाएगा। देखो जब भी किसी संख्या के सामने कुछ नहीं लिखा है तो आपको पता होना चाहिए कि क्या होता है, हमेशा प्लस होता है। कुछ संख्या के सामने अगर कुछ नहीं लिखा है इसका मतलब साइन वहां पर हमेशा हमेशा कैसा होगा, प्लस होगा, ठीक है। तो अब क्या हुआ कि यहाँ माइनस जो है इस इसके प्लस से टकराएगा तो क्या हो जाएगा, माइनस। माइनस बहुत पावरफुल होता है मेरे बच्चों। ये क्या करता है, जब भी किसी प्लस से अगर इंटू करना हो ना तो वो हमेशा अपनी चलाता है। आपने देखा होगा कि अगर किसी के पास माइनस है तो वो हमेशा क्या करेगा, माइनस में ही लेके जाएगा, प्लस नहीं रहने देगा उसको। तो माइनस इस वाले के प्लस के साथ टकराएगा तो क्या हो जाएगा, माइनस, और एक्स इसके साथ टकराएगा तो मेरे बच्चों इसके साथ जुड़ जाएगा, फोर एक्स के साथ क्या हो जाएगा, जुड़ जाएगा। अब जब यहाँ पर ये हो गया कि माइनस इससे टकराया माइनस हो गया और एक्स इसके टकराया फोर एक्स हो गया। अभी जब यहाँ माइनस की बात आई, माइनस फोर से तो हो गया, लेकिन ये माइनस फिर मेरे बच्चों माइनस टू के साथ जाके टकराएगा और माइनस माइनस दोनों क्या करेंगे, लड़ाई कर लेंगे, दोनों लड़ेंगे और यहाँ पर फिर क्या हो जाएगा, प्लस हो जाएगा। ये माइनस और माइनस क्या हो जाएंगे, प्लस हो जाएंगे, दोनों एक साथ मिल जाएंगे। ये समझ के चलिएगा मेरे बच्चों, दोनों एक जैसे हैं, माइनस और माइनस दोनों एक जैसे हैं, तो आप ये लड़ाई नहीं करेंगे मेरे बच्चों, ये दोनों एक दूसरे से जुड़ जाएंगे, लड़ाई नहीं कहेंगे। हम ये कह सकते हैं कि दोनों की क्या हो जाएगी, फ्रेंडशिप हो जाएगी और दोनों एक दूसरे के साथ कैसे हो जाएंगे, जुड़ जाएंगे। इस चीज़ को याद रखिएगा, कभी भी अपोजिशन वाले लड़ते हैं, साथ वाले नहीं लड़ेंगे। यहाँ माइनस प्लस था तो यहाँ इन दोनों ने लड़ाई की और माइनस ने अपनी जगह ले ली, माइनस हमेशा जीत जाएगा। लेकिन जब माइनस माइनस आएगा, दोनों प्लस माइनस माइनस आए एक जैसे हैं, तो दोनों के दोनों कैसे हो जाएंगे, जुड़ जाएंगे, प्लस हो जाएंगे। तो ये माइनस और माइनस क्या हो जाएगा, प्लस हो जाएगा, और टू एक्स के साथ आके क्या हो जाएगा, जुड़ जाएगा। जैसे फोर के साथ जुड़ा था वैसे टू एक्स के साथ जुड़ जाएगा। अब माइनस एट का माइनस एट हो जाएगा। I think इतना समझ में आया होगा कि माइनस प्लस में कंफ्यूज यहाँ पर बच्चे अक्सर गलती करते हैं, माइनस और प्लस में। माइनस प्लस में मैं एक बार और बता दे रहा हूँ कि गलती नहीं करना है। माइनस प्लस के साथ जब भी अपोजिशन वाले के साथ क्या होगी, लड़ाई होगी और जीतेगा कौन, माइनस वाला ही जीतेगा। लेकिन जब सेम कंडीशन हो, सेम साइन हो, तो ये दोनों क्या कर लेते हैं, आपस में दोस्ती कर लेते हैं, आपस में जुड़ जाते हैं मेरे बच्चों। तो ये चीज आपको यहाँ पर समझनी है और यहाँ पर ये कर लेना है। अभी हमने क्या कर लिया, इस वाले दो पद को ले लिए, इस वाले दो पद को ले लिए। अभी क्या हुआ कि इन दोनों में से कॉमन देखो मेरे बच्चों, यहाँ भी एक्स दिख रहा है मुझे, यहाँ भी एक्स दिख रहा है। कॉमन का मतलब एक जैसा जो दिख रहा होगा ना उसी को हम कॉमन कहते हैं।
तो यहाँ भी एक्स दिख रहा है, यहाँ भी एक्स दिख रहा है। एक्स को हमने बाहर निकाला, जब इसमें से एक्स बाहर निकाला तो इसके पास एक्स बचता है, इसमें से एक्स बाहर निकाला तो इसके पास क्या बचता है, माइनस का फोर बच जाता है। यहाँ पर ये तो हो गया, मैंने आपको बताया था कि आप यहाँ से टू को कॉमन ले सकते हैं, लेकिन आपका अगर दिमाग नहीं चल रहा है तो आप क्या करो, ये जो एक्स माइनस फोर आपने निकाला जस्ट उसको उठा के यहाँ रख दो। अभी हमने देखा कि यहाँ एक था, यहाँ फोर है, तो हमें किसका गुना करना पड़ेगा, टू का, तो हम उसको ब्रैकेट के बाहर निकलेंगे। अगर ये समझ नहीं आ रहा होगा तो नेक्स्ट नेक्स्ट वाली जो क्लास होगी, नेक्स्ट जो क्वेश्चन होगा उसमें समझ आ जाएगा, बस थोड़ा सा आपको सब्र रखना है। क्या करना है कि यहाँ से फिर देखिए x minus four common, x minus four common निकाल लिया, तो यहाँ पर एक्स बचा और यहाँ पर प्लस का क्या बच जाता है, टू बच जाता है। यहाँ से एक्स माइनस फोर निकाला तो ये एक्स बचेगा, और यहाँ से एक्स माइनस फोर निकाला, सीधी सी बात है, तो यहाँ टू बचेगा। अब देखिए क्या होगा, if the value of zero, if the value of इसकी x square minus two x minus eight, इसकी वैल्यू जीरो कब हो सकती है, कब हो सकती है, जब x minus two equal zero होगा, x minus four equal zero होगा, sorry x minus four equal zero होगा। तो x मेरे बच्चों क्या होता है, जब हम किसी की वैल्यू निकालते हैं ना, जब भी किसी की, ये क्या होता है, ये वेरिएबल है, तो जब भी हम इसकी वैल्यू निकालेंगे तो ये अपने पास किसी को रखेगा नहीं। जैसे ये x है, इसकी वैल्यू निकालनी है तो ये क्या करेगा, अपने पास किसी को नहीं रखेगा, अपने पास जो भी है उसको भगाने की कोशिश करेगा। अब इसने क्या कर लिया, x है, दो साइड है हमारे पास, ये लेफ्ट हैंड साइड रुक गया, जहाँ था वहीं रुक गया, और इसने इस फोर को क्या कर दिया, राइट हैंड साइड भेज दिया। अब जब राइट हैंड साइड भेजेगा मेरे बच्चों तो कुछ तो आपको देना पड़ेगा, क्योंकि आप अपनी जगह को छोड़कर जा रहे हो। तो ये क्या होता है, ये माइनस का था, इधर आके क्या हो गया, प्लस का हो गया। जब भी साइड हमारी चेंज होगी तो माइनस प्लस होगा, प्लस माइनस होगा, इंटू डिवाइड होगा, डिवाइड इंटू होगा, तो ये सब चीजें चेंज होता है। तो ये माइनस इधर जाके प्लस हो गया। यहाँ पर है x plus two equal zero के, जब ये x दूसरे साइड जाएगा, राइट हैंड साइड पे जाएगा, तो भाई इधर तो प्लस का था, लेकिन राइट हैंड साइड जा रहा है तो कुछ तो देना पड़ेगा, कुछ तो करना पड़ेगा। तो क्या चेंज आया इसमें, माइनस का चिन्ह चेंज आ गया। ये क्या हो गया, इधर जाके क्या हो गया, माइनस हो गया। इतना समझ आया, ये माइनस वाला था प्लस हो गया, और प्लस वाला था क्या हो गया, माइनस हो गया। एक दूसरे डिवाइड, मतलब डिवाइड नहीं कह सकते, चेंज हो सकता है, साइन आपके चेंज हो सकते हैं। अब देखिए तो इस तरीके से हमारे पास दो जीरो मिल गए, क्या मिले, एक फोर मिला और एक दूसरा जीरो हमारे पास क्या मिल, मिल गया, माइनस का टू मिल गया। ये दो जीरो हैं। अब हमें क्या करना है, इन्हें प्रूफ करके देखना है कि क्या हमने सही निकाले। तो सम ऑफ जीरो क्या होता है, अल्फा प्लस बीटा, और ये फॉर्मूला कभी मत भूलना, alpha plus beta equal minus के बी अपॉन ए और अल्फा इंटू बीटा इक्वल के सी अपॉन ए। आपके एग्जाम में ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन में पूछा जा सकता है कि दो सम ऑफ जीरो कितना होता है, माइनस के बी अपॉन ए, और प्रोडक्ट ऑफ जीरो कितना होता है, सी अपॉन ए। इसे हम कह सकते हैं शून्यकों का योग, शून्यकों का योग होता है माइनस के बी अपॉन ए और शून्यकों का गुणनफल सी अपॉन ए। तो बस हमने क्या कर लिया कि जीरो अल्फा हमारे पास दिया हुआ है, बीटा हमारे पास दिया हुआ है, दोनों को जोड़ दिया और माइनस के बी अपॉन ए तो फॉर्मूला है, यहाँ से हमने ए बी सी आपको निकाल कर बता दिया था। ए हमारे पास वन हो गया, बी हमारे पास माइनस टू, इसको सॉल्व कर लिया और इसको सॉल्व कर लिया C upon A, C upon A, alpha into beta, इन दोनों का गुणनफल करके। तो यहाँ पर हमने आप तो सबसे पहले तो स्क्रीनशॉट लीजिए, क्योंकि ये एक क्वेश्चन है और कंप्लीट क्वेश्चन आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा, है ना। और इससे एक भी नंबर आपके नहीं कटेंगे मेरे बच्चों, एक भी नंबर आपके यहाँ से नहीं कटेंगे अगर आपने इसको सही सही कर लिया तो, ठीक है। और ये प्रीवियस ईयर के एग्जाम में पूछा गया क्वेश्चन है और इसमें से एक न एक क्वेश्चन आपके एग्जाम में आएगा, चाहे और में आए कैसे भी आए, लेकिन क्वेश्चन एग्जाम में आएगा ही आएगा, ये आप कंफर्म कर लीजिए। जहां से हर साल एग्जाम में क्वेश्चन आता है और इस बार भी कंफर्म है कि एग्जाम में क्वेश्चन आएगा ही आएगा, ठीक है। तो इसके बाद हम नेक्स्ट क्वेश्चन करेंगे, उसको थोड़ा सा स्पीड से करेंगे। देखिए यहाँ पर बेसिक भी समझाना था हमें क्वेश्चन के साथ, इसलिए हमें टाइम लग गया, लेकिन इसके बाद वाले क्वेश्चन में हम डायरेक्ट क्वेश्चन को सॉल्व करने की कोशिश करेंगे, ठीक है। तो उम्मीद है आप लोगों को समझ आ रहा होगा, अच्छा लग रहा होगा, तो प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब करो। देखो लास्ट टाइम पर एग्जाम का टाइम आपका आने वाला है, तो स्पीड से जितना स्पीड से जितने इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस आने की संभावना है वो सारे क्वेश्चंस हम करने की कोशिश करेंगे। जितना जल्दी अगर खत्म हो जाता है तो ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन भी करेंगे, ठीक है। तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कीजिए। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।